दिल्ली एमसीडी इलेक्शन में आम आदमी पार्टी ने परचम लहरा दिया है। 15 सालों से सत्ता पर काबिज बीजेपी इस बार आपसे पिछड़ गई है। ताजा आंकड़ों के मुताबिक दिल्ली नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल गया है। पार्टी ने बहुमत के जादुई आंकड़े 126 को पार कर लिया है। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने भी शानदार जीत पर अपनी बातों को रखते हुए कहा कि दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। इतनी बड़ी, इतनी शानदार जीत के लिए, इतने बड़े बदलाव के लिए दिल्ली के लोगों को धन्यवाद।
दिल्ली के लोगों को बहुत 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 बधाई देना चाहता हूं मैं। इतनी इतनी बड़ी जीत के लिए, इतनी शानदार जीत के लिए, इतने बड़े बदलाव के लिए, इतने बड़े परिवर्तन के लिए मैं दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। मैं दिल्ली के लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने अपने बेटे को, अपने भाई को इस लायक समझा कि उन्होंने आज हमारे को नगर निगम की भी जिम्मेदारी दी है। अभी तक उन्होंने हमें जो जो जिम्मेदारियां दी दिल्ली के लोगों ने, शिक्षा की जिम्मेदारी दी, स्कूलों की जिम्मेदारी दी, हमने रात दिन मेहनत करके स्कूल ठीक किए, लाखों करोड़ों बच्चों का भविष्य बनाया। लोगों ने हमें अस्पतालों की जिम्मेदारी दी, हमने रात दिन मेहनत करके अस्पताल ठीक किए, लोगों के इलाज का इंतजाम किया, अच्छे इलाज का इंतजाम किया। लोगों ने हमें बिजली की जिम्मेदारी दी, हमने बिजली ठीक की, बिजली मुफ्त की, 24 घंटे बिजली की। आज दिल्ली के लोगों ने अपने बेटे को, अपने भाई को दिल्ली की सफाई करने की जिम्मेदारी दी है।
जितने उम्मीदवार जीते हैं उनको बहुत बहुत बधाई। आम आदमी पार्टी, बीजेपी, कांग्रेस और निर्दलीय को भी बधाई। हारने वालों को मायूस नहीं होना है। दिल्ली को ठीक करने में उनका भी सहयोग लेंगे। सबको मिलकर काम करना है। सभी से अपील है, सभी प्रत्याशी, सभी पार्टियों से कहता हूं कि राजनीति आज तक है, सबको मिलकर दिल्ली ठीक करनी है। बीजेपी का भी सहयोग चाहता हूं, कांग्रेस का भी सहयोग चाहता हूं। सबके सहयोग और लोगों को मिलकर दिल्ली को ठीक करूंगा। 250 पार्षद किसी पार्टी के नहीं, दिल्ली के पार्षद हैं।
आज के बाद सभी पार्टियां सहयोग करेंगी। जिन लोगों ने वोट दिया उनका बहुत बहुत शुक्रिया, जिन्होंने वोट नहीं दिया पहले उनके काम करवाऊंगा। दिल्ली को ठीक करने में सहयोग की जरूरत है। केंद्र सरकार का सहयोग भी चाहिए। केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आशीर्वाद चाहता हूं। अब दिल्ली को साफ करना है, सबकी ड्यूटी लगेगी। बच्चे, महिलाएं, बुजुर्ग, युवाओं की भी ड्यूटी लगेगी। दिल्ली के दो करोड़ लोगों का परिवार है, सभी मिलकर दिल्ली की सफाई करेंगे। अपने को भ्रष्टाचार भी दूर करना है। अभी तक लूटमार का सिस्टम चल रहा था, दिल्ली सरकार की तरह एमसीडी को भी साफ करना है। सब हमारी ओर देख रहे हैं। दिल्ली के लोगों ने पूरे देश को मैसेज दिया है। मेरे पास बहुत लोग आते हैं, कई बड़े नेता, सालों पुराने नेता कहते हैं कि वोट लेने के लिए गाली गलौज करनी पड़ती है, तू तू मैं मैं करते हैं। हम शरीफों की पार्टी हैं, कोई कितना भी उकसाए हमें गाली गलौज नहीं करना है। लोग कहते हैं कि स्कूल और अस्पताल बनवाने से वोट नहीं मिलती है। दिल्ली के लोगों ने मैसेज दिया है कि बिजली, पानी, सड़क ठीक करने से वोट मिलते हैं। आज दिल्ली में चौथा चुनाव जीते हैं। दिल्ली के लोगों ने बड़ा मैसेज दिया है, पॉजिटिव राजनीति करो, निगेटिव राजनीति नहीं करनी। जनता के बीच जाकर कहते हैं कि आपके बच्चों के लिए स्कूल, परिवार के लिए इलाज का इंतजाम किया है, हम गाली गलौज नहीं करते। मेरा दिल कहता है कि पॉजिटिव राजनीति बढ़ेगी तो देश दुनिया का नंबर वन देश बनेगा। गुंडागर्दी, लफंगई से देश आगे नहीं बढ़ेगा। पचहत्तर साल से पीछे है, अब टाइम नहीं है, विकास और पॉजिटिविटी की राजनीति करनी है। दिल्ली के लोगों को बधाई। सबसे कहता हूं कि अहंकार मत करना, बड़ी बड़ी सत्ता गिर गई है, कई सारे पार्षद, विधायक, मंत्री बने हैं, कोई अहंकार नहीं करे। अहंकार किया तो ऊपर वाला माफ नहीं करेगा। कुल मिलाकर दिल्ली में एक बार फिर से Kejriwal मॉडल का जादू चला है। हालांकि बीजेपी ने भी जीतने के लिए पूरी ताकत लगा दी थी, लेकिन 15 साल के बाद आम आदमी पार्टी ने बीजेपी के गढ़ पर अब कब्जा कर लिया है। इस बीच आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह भी एमसीडी की जीत से गदगद नजर आए और उन्होंने अपनी पार्टी की जीत पर क्या कुछ कहा, खुद ही उनकी जुबानी सुनिए।
आम आदमी पार्टी परिवार की ओर से, दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal जी की ओर से इस बड़ी जीत के लिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। हमारे जो पार्षद भाई बहन यहां पर जीत के आए हैं, उनको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। दिल्ली की जनता ने पूरे देश को संदेश दिया है। दिल्ली की जनता ने पूरे देश को बताने का काम किया है कि उनके बेटे अरविंद Kejriwal का अगर उत्पीड़न करोगे, फर्जी मुकदमे लिखोगे, तो तुमको चुनाव में अपने वोट की ताकत से पराजित करके जवाब देने का काम करेंगे।
कितने मुकदमे लिखे, कितने फर्जी आरोप लगाए, कितने छापेमारी की, कितना उत्पीड़न किया, लेकिन पूरी दिल्ली ने मिलकर एक स्वर में कहा, उनका बेटा अरविंद Kejriwal कट्टर ईमानदार है और आम आदमी पार्टी कट्टर ईमानदार पार्टी है।
वहीं पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने भी जीत पर अपनी पार्टी को बधाई दी, साथ ही बीजेपी पर निशाना साधने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी।
बहुत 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 बधाई मेरी तरफ से भी। इनकलाब भारत माता की वंदे। मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं, क्योंकि इलेक्शन लड़ते नेता हैं लेकिन फाइनल जनता करती है, तो जनता जीत गई आज। 15 साल बाद एमसीडी में जनता जीत गई, नेता हार गए। आपने अपने दोस्तों को, अपने बड़े छोटे भाइयों को जिताया। अरविंद Kejriwal जी ने कहा था कि मुझे एमसीडी भी दे दो, मैं ये भी ठीक कर दूंगा। देखो, दिल्ली को देश का दिल कहा जाता है और आम आदमी पार्टी 10 साल की हुई अभी 26 नवंबर को, और दिल्ली आम आदमी पार्टी ने दिल्ली भी जीती है और दिल भी जीते हैं।
हालांकि इस जीत के बाद आम आदमी पार्टी के नेता गदगद हैं, लेकिन अब इन जीते हुए नेताओं को Kejriwal के लिए किए हुए वादे को पूरा करने की जरूरत है, क्योंकि Kejriwal के वादों पर ही दिल्ली की जनता ने भरोसा किया है और अपना महत्वपूर्ण वोट दिया है। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।